हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम home science TGT PGT LT grade में Home Management यानी कि गृह प्रबंधन से कुछ प्रश्नों को देखेंगे और डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर एक है, गृह व्यवस्था का क्या अर्थ है, जिसमें से ऑप्शन है, ऑप्शन ए में है योजनाबद्ध तरीके से किया गया कार्य, ऑप्शन बी में है सुविधाजनक तरीके से किया गया कार्य, ऑप्शन सी में है अपनी इच्छा अनुसार किया गया कार्य और डी में है गलत ढंग से किया गया कार्य। तो इसमें जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, योजनाबद्ध तरीके से किया गया कार्य, क्योंकि गृह व्यवस्था में अगर हम योजना बनाकर कार्य को करते हैं तो वह ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question हम देखते हैं, कम से कम साधनों का उपयोग करके हमारे अधिकतम लक्ष्यों की पूर्ति करने की विधियों का अध्ययन है। ऑप्शन ए, ए में है मकान आयोजन, ऑप्शन बी में है गृह व्यवस्था, ऑप्शन सी में है नक्शा निर्माण, ऑप्शन डी में है लॉटरी पद्धति। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, गृह व्यवस्था। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, गृह व्यवस्था में आयोजन, नियंत्रण एवं मूल्यांकन द्वारा पारिवारिक साधनों का प्रयोग करके पारिवारिक लक्ष्यों की प्राप्ति की जा सकती है, यह परिभाषा किसके द्वारा दी गई है? यह परिभाषा किसके द्वारा दी गई है? ऑप्शन ए में है निकिल एवं डार्सी, ऑप्शन बी में है पी देवदास, ऑप्शन सी में है ग्रास एवं कैंडल, ऑप्शन डी में है गुड ईयर एवं क्लोहर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ग्रास एवं क्रैंडल, क्योंकि यह जो परिभाषा दी गई है कि आयोजन, नियंत्रण एवं मूल्यांकन द्वारा पारिवारिक साधनों का प्रयोग करके पारिवारिक लक्ष्यों की प्राप्ति की जा सकती है, यह जो परिभाषा दिए थे वह ग्रास एवं क्रैंडल ने दिए थे। ये जो क्वेश्चन हम बता रहे हैं ये इनमें से बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं और बहुत सारे क्वेश्चन की आगे एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है, इसलिए इन सबको आप ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गृह व्यवस्था एक बांध के समान है। किसके समान है? एक बांध के समान है जिसमें साधनों को नियमित किया जाता है। यह परिभाषा किसके द्वारा दी गई है? ऑप्शन ए में है Rajmal P Devdas, option B में है निखिल एवं डार्सी, ऑप्शन सी में है ग्रास एवं कैंडल, ऑप्शन डी में है गुड ईयर एवं क्लोहर। तो इसका राइट आंसर होगा option number A, Rajmal P Devdas.
किसने कहा था कि गृह व्यवस्था एक बांध के समान है? तो बांध के समान अगर गृह व्यवस्था को किसी ने कहा तो वह रहे राजमल पी देवदास, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमें टोटल इसमें पचास क्वेश्चन करने हैं, इसलिए थोड़ा सा हम तेजी से करेंगे। गृह व्यवस्था सभी देशों में पाई जाती है। यह सर्वाधिक सर्वव्यापी व्यवसाय है जिसमें अधिकांश व्यक्ति संलग्न रहते हैं। इसमें अधिकांश धन व्यय होता है तथा यह व्यक्ति के स्वास्थ्य की दृष्टि से आधारभूत महत्वपूर्ण प्रक्रिया है। यह कथन है, मतलब यह कथन किसने कहा है? तो इसमें ऑप्शन ए में है डीपी सेठी, ऑप्शन बी में है गुड जॉनसन, ऑप्शन सी में है निकिल एवं डार्सी, ऑप्शन डी में है ग्रास एवं क्रैंडॉल। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, गुड जॉनसन। यह परिभाषा गुड जॉनसन द्वारा दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गृह व्यवस्था एक मानसिक प्रक्रिया है जिसमें आयोजन, नियंत्रण एवं मूल्यांकन के द्वारा व्यापा व्यापारिक साधनों का उपयोग करके पारिवारिक लक्ष्यों की प्राप्ति की जाती है। यह परिभाषा किसकी है? ऑप्शन ए में है ग्रॉस एवं क्रैंडॉल, ऑप्शन बी में है निकिल एवं डार्सी, ऑप्शन सी में है गुडियर एवं क्लोहर, ऑप्शन डी में है एस पी सुखिया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। यह परिभाषा ग्रॉस एवं क्रैंडॉल द्वारा दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसने कहा है गृह व्यवस्था एक व्यवहारिक विज्ञान है? ऑप्शन नंबर ए में है इरीन एवं ओपेनहीम, ऑप्शन बी में है कोटजिन, ऑप्शन सी में है निखिल एवं डॉर्सी, यहाँ का होगा निखिल एवं डॉर्सी, ऑप्शन डी में है ग्रॉस एवं कैंडॉल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Kotzin. Kotzin ने कहा है कि गृह व्यवस्था एक व्यवहारिक विज्ञान है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। व्यवस्थापन घर के वातावरण में मानवीय संगठन की प्राकृतिक वृद्धि है, यह कथन है। ऑप्शन ए में है S P Sukhia, option B में है इरीन ओपेनहीम का, ऑप्शन सी में है ग्रॉस एवं कैंडल और ऑप्शन डी में है निकिल एवं डॉर्सी, यहाँ डॉर्सी होगा। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी निकिल एवं डॉर्सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गृह व्यवस्था के सुधार में बाधा नहीं है। तो ऑप्शन ए में है व्यवस्थापन की प्रक्रिया से परिचित होना, ऑप्शन बी में है गृह व्यवस्था निर्धारित लक्ष्य के अनुकूल नहीं होना, ऑप्शन सी में है ग्रीन व्यवस्था संबंधी समस्याओं के तैयार होने की इच्छा, ऑप्शन डी में है समस्त संभावित आधारों से परिचित होना। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, व्यवस्थापन की प्रक्रिया से परिचित होना, क्योंकि व्यवस्थापन से प्रक्रिया से अगर परिचित हैं तो यह गृह व्यवस्था के सुधार में बाधा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, व्यवस्थापन का चरण नहीं है। ऑप्शन ए में है योजना, ऑप्शन बी में है नियंत्रण, ऑप्शन सी में है कार्यात्मक, ऑप्शन डी में है मूल्यांकन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कार्यात्मक, क्योंकि योजना, नियंत्रण और मूल्यांकन ये सब व्यवस्थापन के चरण हैं और कार्यात्मक जो है यह व्यवस्थापन का चरण नहीं है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, एक वांछित लक्ष्य तक पहुंचने के लिए विभिन्न संभावित कार्यों के संबंध में सोचना, कल्पना में प्रत्येक योजना की समाप्ति तक अनुगमन करना तथा व्यापक योजना का चयन करना योजना है। यह कथन है, मतलब यह कथन किसका है? ऑप्शन ए में है डोनल, ऑप्शन बी में है एलिन, ऑप्शन सी में है निकिल तथा डॉर्सी, ऑप्शन सी में है ग्रॉस एवं क्रैंडोल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ग्रॉस एवं क्रैंडल। यहाँ डी होगा, ये हो जाएगा राइट आंसर इसका। ठीक, अगला क्वेश्चन देखते हैं, नियंत्रण की आवश्यक अवस्था नहीं है। इन चारों ऑप्शन में से कौन सी नियंत्रण की अवस्था नहीं है? तो ऑप्शन ए में है प्रोत्साहन, ऑप्शन बी में है जांच, ऑप्शन सी में है समायोजन, ऑप्शन डी में है कार्यक्षमता। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कार्यक्षमता। कार्यक्षमता जो है यह नियंत्रण की अवस्था नहीं है, बाकी सब है। ठीक है, अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, व्यवस्थापन का तीसरा चरण है। ऑप्शन ए में है योजना, ऑप्शन बी में है नियंत्रण, ऑप्शन सी में है कार्यात्मक, ऑप्शन डी में है मूल्यांकन। तो व्यवस्थापन का जो तीसरा चरण होता है वह मूल्यांकन होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मूल्यांकन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मूल्यांकन का प्रकार है। ऑप्शन ए में है अनौपचारिक, ऑप्शन बी में है निरीक्षण, ऑप्शन सी में है विश्लेषण, ऑप्शन डी में है क्रियात्मक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अनौपचारिक। मूल्यांकन का एक प्रकार क्या है? अनौपचारिक है, बाकी सारे ऑप्शन गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जब वस्तु का सरसरी तौर पर मूल्यांकन किया जाता है तो उसे कहते हैं ऑप्शन ए संपूर्ण मूल्यांकन, ऑप्शन बी आत्म मूल्यांकन, ऑप्शन सी व्यक्तिगत मूल्यांकन, ऑप्शन डी विस्तृत मूल्यांकन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए संपूर्ण मूल्यांकन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जब योजना का गहराई से अध्ययन किया जाता है तो वह मूल्यांकन कहलाता है। ऑप्शन ए में है संपूर्ण मूल्यांकन, ऑप्शन बी में है विस्तृत मूल्यांकन, ऑप्शन सी में है आत्म मूल्यांकन, ऑप्शन डी में है व्यक्तिगत मूल्यांकन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी विस्तृत मूल्यांकन। जब योजना का गहराई से अध्ययन करते हैं तो विस्तृत मूल्यांकन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, व्यवस्थापन की प्रक्रिया का प्रथम चरण है। ऑप्शन ए विचारों को ग्रहण करना, ऑप्शन बी अवलोकन करना, ऑप्शन सी योजना बनाना, ऑप्शन डी योजना का क्रियान्वयन करना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी योजना बनाना, क्योंकि कोई भी व्यवस्थापन की जो प्रक्रिया का प्रथम चरण होता है वह होता है योजना बनाना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखते हैं, योजना का महत्व किस लक्ष्य के कारण है? ऑप्शन ए में है अनिश्चितता को दूर करना, ऑप्शन बी में उद्देश्यों पर बल केंद्रित करना, ऑप्शन सी में है मितव्ययिता एवं नियंत्रण करना, ऑप्शन डी में है उक्त सबका ध्यान रखना, मतलब उपर्युक्त सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त सभी, क्योंकि योजना का महत्व में ये सारे कारण शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, योजना में कार्य से पूर्व ही यह निर्धारित कर लिया जाता है कि क्या करना है, किस प्रकार करना है, कब करना है और किसके द्वारा किया जाने वाला है। यह कथन किसका है? ऑप्शन ए कुंटज एवं ओडोनेल, ऑप्शन बी निकिल एवं डॉर्सी, ऑप्शन सी ग्रास एवं कैंडल, ऑप्शन डी जीपी सैरी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कुंटज एवं ओडोनेल। ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question देखते हैं, यह योजना जहां तक संभव है उतना आगे देखती है तथा इच्छित अंतिम परिणामों का चित्र निर्मित करती है। तो इसमें ऑप्शन ए में है दीर्घकालीन योजना, ऑप्शन बी में है अल्पकालीन योजना, ऑप्शन सी में है दोनों और ऑप्शन डी में है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दीर्घकालीन योजना। नेक्स्ट देखते हैं, ग्रास एवं क्रैंडल के अनुसार नियंत्रण का अग्रिम व्यवस्था कौन सी है? ऑप्शन ए में है समायोजन, ऑप्शन बी में है निरीक्षण, ऑप्शन सी में है बल देना, ऑप्शन डी में है समन्वय। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए समायोजन। ग्रास एवं कैंडल के अनुसार नियंत्रण की जो अग्रिम अवस्था होती है वह समायोजन की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूल्यांकन वह तकनीकी है जो किसी व्यक्ति को अपने पास उपलब्ध साधनों के परिणाम से अधिकतम संतोष प्राप्त करने में सहायक होती है, यह कथन है। ऑप्शन ए में है ओपेनहीम का, ऑप्शन बी में है ग्रॉस एवं क्रैंडल का, ऑप्शन सी में निकिल व डॉर्सी का, ऑप्शन डी में है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ग्रॉस एवं क्रैंडल।
कंप्यूटर क्लास है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लक्ष्य का प्रकार नहीं है। ऑप्शन ए में है दीर्घकालीन लक्ष्य, ऑप्शन बी में है अल्पकालीन लक्ष्य, ऑप्शन सी में है सार्वभौमिक लक्ष्य, ऑप्शन डी में है मध्य अंतः लक्ष्य। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सार्वभौमिक लक्ष्य, क्योंकि सार्वभौमिक लक्ष्य या लक्ष्य का कोई प्रकार नहीं होता है।
मैम क्लास ले रही हूँ।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लक्ष्यों की विशेषता नहीं होती है। ऑप्शन ए में है सामूहिक लक्ष्य अधिक महत्वपूर्ण होते हैं, ऑप्शन बी में है सामूहिक लक्ष्य द्वारा एक समूह विशेष के संबंधों का विकास होता है, ऑप्शन सी में विभिन्नताओं को बांधना, ऑप्शन डी में है विकासोन्मुख होना। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी विकासोन्मुख होना, क्योंकि यह लक्ष्य की विशेषता नहीं होती है।
वही अच्छा वाला क्लास है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं,
नाइन्टी फाइव परसेंट जो भी है।
मूल्य की विशेषता नहीं है। ऑप्शन ए में ऐच्छिक, ऑप्शन बी में है संतुष्टिदायक, ऑप्शन सी में है आपस में संबंधित, ऑप्शन डी में है मापन संभव नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी मापन संभव नहीं, क्योंकि मूल्य की विशेषता नहीं है, क्योंकि मूल्य का भी मापन होता है। तो नेक्स्ट देखते हैं, पार्कर के अनुसार मानव आचरण को नियंत्रित करने वाला मूल्य नहीं है। ऑप्शन ए में है धर्म, ऑप्शन बी में है खेल, ऑप्शन सी में है महत्वाकांक्षा, ऑप्शन डी में है कार्यक्षमता। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन डी कार्यक्षमता, क्योंकि कार्यक्षमता यह मानव आचरण को नियंत्रित करने वाला मूल्य नहीं है, यह पार्कर ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, मूल्य शब्द है ऑप्शन ए अनिश्चित, ऑप्शन बी आत्मगत, ऑप्शन सी में है ए और बी दोनों, ऑप्शन डी में है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मतलब अनिश्चित और आत्मगत दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्पष्ट पारिभाषिक मूल्यों के अभाव में प्रभावशाली व्यवहार अथवा निर्णय है। ऑप्शन ए में है संभव, ऑप्शन बी में है असंभव, ऑप्शन सी में है मिश्रित, ऑप्शन डी में है अमिश्रित। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, असंभव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। साधनात्मक मूल्यों को कभी-कभी कहा जाता है। ऑप्शन ए में लक्ष्य मूल्य, ऑप्शन बी में आंतरिक मूल्य, ऑप्शन सी में है तथ्यात्मक मूल्य, ऑप्शन डी में है आदर्शात्मक मूल्य। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लक्ष्य मूल्य। साधनात्मक मूल्यों को लक्ष्य मूल्य कहा जा सकता है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। आराम, स्वास्थ्य, महत्वाकांक्षा, प्रेम, ज्ञान, खेल, कला एवं धर्म कैसे मूल्य हैं? ऑप्शन ए में है आंतरिक मूल्य, ऑप्शन बी में है साधनात्मक, ऑप्शन सी में है आदर्शात्मक मूल्य और ऑप्शन डी में है ए और बी दोनों। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों, मतलब ये सारे मूल्य आंतरिक भी हैं और साधनात्मक भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सामान्य अर्थों में लक्ष्य वह अंतिम बिंदु होता है जहां तक व्यक्ति या परिवारों द्वारा कार्य करने की इच्छा रखी जाती है। यह कथन है, मतलब यह कथन किसका है? तो ऑप्शन ए में है जीपी सैरी का, ऑप्शन बी में है निखिल एवं डॉर्सी का, ऑप्शन सी में है एपी सुखिया का, ऑप्शन डी में है ग्रास एवं कैंडल का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, निखिल एवं डॉर्सी का। यह कथन निखिल एवं डॉर्सी का है। अब अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। इस प्रकार के लक्ष्यों को सामान्यतः यहाँ होगा किस प्रकार के, इस नहीं, किस प्रकार के लक्ष्यों को सामान्यतः अस्थायी माना जाता है? ऑप्शन ए में है मध्यवर्ती लक्ष्य, ऑप्शन बी में है मध्य अंतः लक्ष्य, ऑप्शन सी में है दीर्घकालीन लक्ष्य, ऑप्शन डी में है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दीर्घकालीन। दीर्घकालीन लक्ष्यों को अस्थायी माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
निम्न में से किसे गृह व्यवस्था का हृदय कहा जाता है? ऑप्शन ए में है आयोजन क्रिया, ऑप्शन बी में है नियंत्रण क्रिया, ऑप्शन सी में है निर्णय क्रिया, ऑप्शन डी में है उक्त सबको। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, निर्णय क्रिया। निर्णय क्रिया को ही गृह व्यवस्था का हृदय कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। विरोधपूर्ण स्थिति को तय करने के लिए फॉलेट, किसने? फॉलेट ने सुझाव नहीं दिया है। कौन सा सुझाव नहीं दिया? ऑप्शन ए में है स्वेच्छा से समर्पण, ऑप्शन बी में है समझौता, ऑप्शन सी में है विरोध, ऑप्शन डी में है एकीकरण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, विरोध। फॉलेट ने किसका सुझाव नहीं दिया है? विरोध का सुझाव नहीं दिया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निर्णय प्रक्रिया का चरण नहीं है। ऑप्शन ए में है समस्या की अस्पष्टता, ऑप्शन बी में है उत्पन्न समस्या के लिए विकल्पों की खोज, ऑप्शन सी है विकल्पों के विषय में सोचना, ऑप्शन डी है एक विकल्प को चुनना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, समस्या की अस्पष्टता। अगर यहाँ पे अस्पष्टता लिखा होता तो यह इसका चरण होता, यहाँ लिखा नहीं पूछा है तो यहाँ लिखा अस्पष्टता, तो हमारा इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तम विकल्प के चुनाव के लिए ध्यान रखना आवश्यक नहीं है। ऑप्शन ए में किसका? समयानुकूलन का, ऑप्शन बी में है कम प्रयास का, ऑप्शन सी में है खतरा का, ऑप्शन डी में है सुरक्षा का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सुरक्षा का। उत्तम विकल्प चुनने के लिए सुरक्षा का ध्यान रखना आवश्यक नहीं है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। निर्णय प्रक्रिया को प्रभावित करने वाला तत्व नहीं है। ऑप्शन ए में है ज्ञान, ऑप्शन बी में है पारिवारिक साधन, ऑप्शन सी में है मूल्य, ऑप्शन डी में है योजना। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यह किसने कहा कि निर्णय व्यवस्था प्रक्रिया की सबसे छोटी इकाई है, किंतु यह भौतिक विज्ञान में अणु के समान है? तो इसमें ऑप्शन ए में है ब्रैटन, ऑप्शन बी में है ग्रॉस एवं क्रैंडोल, ऑप्शन सी में है ओपेनहीम, ऑप्शन डी में है निकिल एवं डॉर्सी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Brattain. Next question देखते हैं। निर्णय करने में उन उद्देश्यों का अस्तित्व निहित है जिनके प्रति निर्णयों को किया गया है। ऑप्शन ए में है विस्थापन, ऑप्शन बी में है संस्थापन, ऑप्शन सी में है प्रतिस्थापन, ऑप्शन डी में है नियोजन।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रतिस्थापन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अधिकांश विद्वानों के अनुसार निर्णय क्रिया का चरण है। ऑप्शन ए समस्या क्या है, ऑप्शन बी विकल्प क्या है, ऑप्शन सी कौन सा विकल्प उत्तम है, ऑप्शन डी यह सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यह सभी, मतलब उपर्युक्त सभी निर्णय क्रिया के चरण हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, निम्न में से कौन सा तत्व निर्णय लेने की प्रक्रिया को प्रभावित नहीं करता है? ऑप्शन ए निर्णय की स्थिर प्रगति, ऑप्शन बी निर्णयों में अंतर संबंध, ऑप्शन सी उपलब्ध वस्तुओं के प्रति अज्ञानता, ऑप्शन डी पारिवारिक साधन। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उपलब्ध, यहाँ उपलब्ध होगा, उपलब्ध वस्तुओं के प्रति अज्ञानता। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निर्णय प्रक्रिया की आवश्यकता पड़ती है। ऑप्शन ए है नई परिस्थितियों के समायोजन में, ऑप्शन बी घर में विशिष्ट स्थिति उत्पन्न होने पर, ऑप्शन सी जब योजनाएँ दीर्घकालीन हो, ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संगठन को प्रभावित करने वाला कारक नहीं है। ऑप्शन ए परिवार का आकार, ऑप्शन बी आर्थिक स्थिति, ऑप्शन सी योजना, ऑप्शन डी पारिवारिक उत्तरदायित्वों का कार्यभार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी योजना। योजना यह संगठन को प्रभावित करने वाला कारक नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पारिवारिक साधन के प्रकार हैं। ऑप्शन ए में है परंपरागत व गैर परंपरागत, ऑप्शन बी में है मानवीय एवं अमानवीय, ऑप्शन सी में है लोचमय एवं आलोचमय, ऑप्शन डी में है पूर्ण एवं अपूर्ण।
एक ले जाइए आप तो
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मानवीय एवं अमानवीय। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, साधनों को मानवीय एवं अमानवीय में वर्गीकृत किया गया है, किसने किया है? तो इसमें ऑप्शन ए में दिया ग्रास एवं क्रैंडल, ऑप्शन बी में है निकिल एवं डॉर्सी, ऑप्शन सी में है दोनों, और ऑप्शन डी में है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि साधनों को मानवीय और अमानवीय में जो वर्गीकृत किया है तो यह ग्रास और कैंडल ने भी किया है और निकिल और डॉर्सी ने भी किया है, इसलिए हमारा सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मानवीय साधन है। ऑप्शन ए में है समय, ऑप्शन बी में है ज्ञान, ऑप्शन सी में है शक्ति, ऑप्शन डी में है धन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी धन। धन कैसा साधन है? धन मानवीय साधन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भौतिक साधन नहीं है। ऑप्शन ए में शक्ति, ऑप्शन बी में धन, ऑप्शन सी में वस्तुएं, ऑप्शन डी में है सामुदायिक वस्तुएं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सामुदायिक साधन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, व्यक्तिगत साधन नहीं है। ऑप्शन ए में है व्यक्ति की रुचियां, ऑप्शन बी में है मानवीय गुण, ऑप्शन सी में है भावनाएं, ऑप्शन डी में है वस्तुएं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वस्तुएं। वस्तुएं व्यक्तिगत साधन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, साधनों की विशेषता नहीं है। ऑप्शन ए में है साधन असीमित होते हैं, दूसरा साधन उपयोगी होते हैं, सी में है साधन सीमित होते हैं, ऑप्शन डी में है साधनों की अंतर संबंधता, मतलब साधन अंतर संबंधित होते हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, साधन असीमित होते हैं। क्योंकि यहाँ नहीं पूछा है तो इसलिए साधन कोई भी है वो असीमित नहीं होता है, उसकी एक लिमिट होती है, सीमा होती है। अब नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन हमारा, साधनों के उपयोग को प्रभावित करने वाला तत्व नहीं है। ऑप्शन ए में है साधनों का आकार, ऑप्शन बी में है पारिवारिक आकांक्षाएं, ऑप्शन सी में है व्यक्तिगत क्षमता, ऑप्शन डी में है साधनों का ज्ञान। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, व्यक्तिगत क्षमता। ठीक है, तो आज के सेट में इतने ही क्वेश्चन थे। आशा है कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा और ये सब पूछे गए क्वेश्चन हैं। नेक्स्ट क्लास में हम और क्वेश्चन लेकर आएंगे। आज इतना ही, धन्यवाद।